नमस्कार, बिहार योद्धा पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे महत्वपूर्ण दिवस जो कि इंटरनेशनल और राष्ट्रीय, यानी कि जो राष्ट्रीय स्तर का होगा और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, दोनों का मिश्रण किया हुआ रहेगा। और आपको बता दूं कि आगे थ्योरी सेशन रहेगा, उसके बाद इसमें हम लोग ऑब्जेक्टिव भी देखेंगे ताकि आप लोग का पूरी तरह से इसी वीडियो में रिवीजन हो सके। आपको बता दूं, जब भी आप लोग महत्वपूर्ण दिवस पढ़िए तो जो भी महत्वपूर्ण जो संगठन होते हैं, जैसे यूनाइटेड नेशन जो प्रमुख रूप से रहता है, तो यूनाइटेड नेशन के द्वारा अगर किसी डेट को मनाया जाता है तो उसको सबसे पहले याद करिए। और आपको जो भी राष्ट्रीय स्तर के, यानी कि भारत में जो भी डे मनाया जाता है उसको तो आपको किसी तरह से याद करना होगा। और मगर अगर अंतर्राष्ट्रीय याद करना होगा तो उसके लिए क्या करना होगा, इंटरनेशनल यानी कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो मनाया जाता है उसको याद कर लेना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बारीकी से देखेंगे सबको। पहला बोल रहा है एक जनवरी को क्या क्या मनाया जाता है, तो एक जनवरी को पहले याद रखना है कि वैश्विक परिवार दिवस। आपसे पूछेगा वैश्विक परिवार दिवस कब मनाया जाता है, ग्लोबल फैमिली डे, तो एक जनवरी को मनाया जाता है। आपको बता दूं कि ये जो डे मनाया जाता है मुख्य रूप से अमेरिका में मनाया जाता है, शांति और साझा करने के लिए वैश्विक उद्देश्य है इसका। और इसी से जुड़ा हुआ बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं कि परिवार दिवस तो हो गया, अगर पूछ दे परिवारों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस तो आंसर क्या जाएगा। देखिए, पहली बात कि परिवारों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो कि यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है और ये 15 मई को मनाया जाता है। देखिए, सब लोग के परिवार में कुछ न कुछ वैसे मुद्दे देखने को मिलते हैं, उतार चढ़ाव देखने को मिलते रहते हैं, तो ये वैसे मुद्दे के बारे में है जिससे फैमिली को एकजुट किया जा सके, उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए परिवारों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है जो कि 15 मई को। अगर वैश्विक परिवार दिवस बोलेगा तो 1 जनवरी जाएगा आंसर। इसके अलावा 1 जनवरी को ही रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन का स्थापना हुआ था, और कब हुआ था तो ये भी समझना होगा। 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को इसका स्थापना हुआ था, जिसको डीआरडीओ बोलते हैं, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर आप लोग को नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। तो आप लोगों से पूछेगा डीआरडीओ का स्थापना कब हुआ था, तो 1 जनवरी को ही हुआ था, इसीलिए 1 जनवरी को क्या माना जाता है, डीआरडीओ का स्थापना दिवस। इसके अलावा नीति आयोग, जिसे पहले हम लोग योजना आयोग के रूप में जानते थे, नीति आयोग का स्थापना भी 1 जनवरी 2015 को हुआ था। इसलिए अगर आपसे पूछें कि नीति आयोग का स्थापना दिवस कब होता है तो 1 जनवरी को होता है, क्योंकि 1 जनवरी को ही ये अस्तित्व में आया था। अगर देखिए उन्नीस सौ अंठावन से आप लोगों से पूछ दे कि उन्नीस सौ अंठावन में कौन सा संगठन है जिसका स्थापना हुआ था, तो उन्नीस सौ अंठावन में नासा का स्थापना हुआ है। मगर इसका जो उन्नीस सौ अंठावन में हुआ है 29 जुलाई को, 29 जुलाई को हुआ है नासा का, जो कि अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है।
अगला है, देखिए दो नहीं याद करना है, तीन भी नहीं याद करना है। उसके बाद आपका महत्वपूर्ण होता है चार जनवरी। अगर चार जनवरी को पूछे कि चार जनवरी को क्या मनाया जाता है तो विश्व ब्रेल दिवस। और ये किसके द्वारा मनाया जाता है? यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है। और पहली बार कब मनाया गया था? यहाँ पे वैसे वैसे पॉइंट को ही मेंशन किया जाएगा जिससे सवाल आप लोगों को पेपर में देखने को मिलेगा। पहली बार अगर आपसे पूछे कि कब मनाया गया तो पहली बार 2019 में मनाया गया। और ये 4 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि फ्रांस के व्यक्ति थे लुई ब्रेल। फ्रांस के व्यक्ति लुई ब्रेल के जन्म दिवस के अवसर पे ही 4 जनवरी को मनाया जाता है। और लुई ब्रेल कौन थे? तो आप लोगों को पता है ब्रेल भाषा, ब्रेल भाषा या ब्रेल लिपि जिसको बोलते हैं, ब्रेल लिपि का आविष्कारक इन्हीं को जाना जाता है, क्योंकि ब्रेल लिपि ऐसा भाषा है ना जिसका उपयोग करके जो दृष्टिबाधित लोग होते हैं उनको पढ़ने और लिखने में सावधानी मिलता है, यानी कि उनको सहूलियत मिलता है। अगला है 6 जनवरी। 6 जनवरी को महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा पत्रकार दिवस मनाया जाता है। और 6 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि एक पत्रकार थे बाल शास्त्री जम्बेकर, इन्हीं के याद में मनाया जाता है 6 जनवरी को। आपको बता दूं बाल शास्त्री जम्बेकर को मराठी पत्रिका का मराठी पत्रिका का इनको पिता कहा जाता है। यानी कि अगर पूछेगा the father of Marathi journalism तो आपका सही आंसर बाल शास्त्री जम्बेकर चला जाएगा। और आपको एक और चीज़ बता दूं कि देखिए मराठी भाषा में पहला जो मराठी समाचार पत्र था उसका नाम था दर्पण। क्या था? दर्पण नाम था उसका। चलिए देखते हैं अगला सवाल। बोल रहा है 9 जनवरी को, 9 जनवरी को आखिर क्या मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और पहली बार कब मनाया गया था? 2003 में मनाया गया था। तो आपसे सवाल आएगा कि आखिर 9 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? तो देखिए 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है कि 9 जनवरी 1915, ये डेट भूलना नहीं है। 9 जनवरी 1915 को ही महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसी के याद में ये मनाया जाता है। और इसके अलावा जो भी विदेश में रहने वाले भारतीय समुदाय हैं उनके योगदान को सराहने के लिए प्रवासी भारतीय दिवस हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है। और इसको मनाता कौन है? हमारे विदेश मंत्रालय के द्वारा मनाया जाता है और इसमें इसका साथ भारतीय उद्योग परिसंघ देता है। अगला याद रखना है 10 जनवरी। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो 10 जनवरी। और पहली बार कब मनाया गया? 2006 में मनाया गया। यहीं पे आप लोगों को कंफ्यूजन होता है कि राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाएगा, तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। आपसे पूछेगा कि आखिर विश्व हिंदी दिवस दो जो 2006 में पहली बार मनाया गया, ये 10 जनवरी को क्यों मनाया गया था? तो 10 जनवरी को मनाने का रीजन है कि 10 जनवरी 1975 को दस जनवरी 1975 को प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, इसी के याद में मनाया जाता है हर साल 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस। तो सवाल ये भी आ चुका है कि प्रथम जो प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था कहाँ, तो ये नागपुर में हुआ था, इसी के याद में मनाया जाता है हर साल 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस। और राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है, तो ये समझना है कि जो हमारे संविधान सभा है उन्होंने देवनागरी लिपि में, जो देवनागरी लिपि में हम लोग लिखते हैं ना हिंदी में, देवनागरी लिपि में लिखा गया हिंदी को संवैधानिक रूप से मान्यता दिए थे। क्या याद रखना है कि इसलिए 14 सितंबर को मनाया जाता है क्योंकि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ही भारत के जो संविधान सभा है उन्होंने देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषा के रूप में घोषित किया था। अगला है 12 जनवरी। 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, जो कि स्वामी विवेकानंद का जन्म दिवस होता है। स्वामी विवेकानंद का जन्म दिवस के अवसर पे ही 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दूं, स्वामी विवेकानंद के अगर बोले कि गुरु कौन थे, तो रामकृष्ण परमहंस। रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु थे स्वामी विवेकानंद का। और स्वामी विवेकानंद के द्वारा ही एक मिशन शुरू किया गया था जिसका नाम था रामकृष्ण मिशन। रामकृष्ण मिशन। आपसे यह भी सवाल पूछ सकता है कि भारत सरकार ने इस दिन को मनाने की घोषणा कब किया था? उन्नीस सौ चौरासी में घोषणा किया था और उन्नीस सौ पचासी से हर साल ये मनाया जाने लगा। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस अगर आपसे पूछे तो 12 अगस्त। दोनों में कंफ्यूजन बहुत सारे लोगों को होता है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों एक जगह मेंशन करने का रीजन यही है कि आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आ सके एग्जाम में, और ये ऐसा टॉपिक है जिससे हर एग्जाम में एक सवाल पक्का रहता है। इसके बाद देखिए 14 जनवरी वाला और 15 जनवरी वाला दोनों एक साथ आपको याद कराएंगे, तो आगे हम लोग 15 जनवरी देखेंगे क्योंकि लिंक दोनों का एक दूसरे से है। 15 जनवरी को भारत में आर्मी डे मनाया जाता है, यानी सेना दिवस। अब रीजन है कि आखिर 15 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है, तो आप लोगों को समझना है कि इसी दिन यानी 15 जनवरी, 15 जनवरी की बात हो रहा है उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में भारत में आखिरी ब्रिटिश कमांडर थे जिनका नाम था फ्रांसिस बुचर, और इनकी जगह ले लिए थे फील्ड मार्शल के एम करियप्पा 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। इसीलिए भारत में सेना दिवस मनाया जाता है। और इस प्रकार के एम करियप्पा भारत के पहले भारत के पहले जो कमांडर इन चीफ बने थे, भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ बने थे के एम करियप्पा, और 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को बने थे। इसी के अगर चार जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, उन्नीस सौ तो उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ कि इनका रिटायरमेंट हो गया चौदह जनवरी को। चौदह जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को इनका रिटायरमेंट हो गया था, इसीलिए चौदह जनवरी को सशस्त्र सेना वेटरन्स डे मनाया जाता है। तो अब आप लोगों को पूरी तरह से दोनों समझ में आ गया होगा कि सेना डे पंद्रह जनवरी को क्यों मनाया जाता है और सशस्त्र सेना वेटरन्स डे क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन रिटायरमेंट लिए थे और पंद्रह जनवरी को ये जगह लिए थे, यानी कि ये पहले कमांडर इन चीफ बने थे। और आपको ये भी याद रखना सशस्त्र सेना वेटरन्स का मतलब क्या होता है, तो देखिए वेटरन्स का मतलब होता है भूतपूर्व सैनिक। भूतपूर्व सैनिक। अगर आप लोग वेटरन्स के बारे में ऐसे अगर गूगल में सर्च मारिएगा, अगर जानिएगा इसका मीनिंग क्या होता है, तो इसका मतलब होता है वैसे व्यक्ति जिनके पास ज़्यादा अनुभव होता है। इसके अलावा जब चौदह जनवरी को ही स्थापना हुआ था भारतीय खाद्य निगम, जिसको एफसीआई बोलते हैं ना, तो चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को इसकी स्थापना हुआ था, इसलिए भारतीय खाद्य निगम की स्थापना दिवस अगर आप पूछें तो चौदह जनवरी। और इसी से संबंधित एक सवाल आता है कि आर्मी से जुड़ा हुआ कुछ डे होता है जो कि बार बार एग्जाम में देखने को मिल सकता है। आप लोगों को पूछेगा आर्मी सर्विस कॉर्प्स कब मनाया जाता है, आर्मी के द्वारा ही मनाया जाता है। आर्मी सर्विस कॉर्प्स कब मनाया जाता है, तो ये आठ दिसंबर को मनाया जाता है। अगर पूछ दे Indian army corps of engineers day कब मनाया जाता है, तो देखिएगा ये अठारह अठारह नवंबर को मनाया जाता है। तो देख सकते हैं सबका इकाई स्थान में आठ रहेगा, तो ये आठ दिसंबर, ये अट्ठाईस नवंबर। और गनर्स डे, गनर्स डे मतलब जो तोप वगैरह जो संचालन करते हैं ना, उनके द्वारा मनाया जाता है, ये अट्ठाईस सितंबर को मनाया जाता है। तो देख सकते हैं सब में आठ लगा हुआ है लास्ट में, इसमें जीरो आठ कर दे तो देखिए लास्ट में लगा हुआ है, इसमें एक आठ यानी अठारह नवंबर, ये अट्ठाईस सितंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा पंद्रह जनवरी को ही भारतीय मौसम विज्ञान का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और इसकी स्थापना कब हुआ था, तो पंद्रह जनवरी अठारह सौ पचहत्तर को हुआ था। और इसका हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ दे तो ये नई दिल्ली में है। इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को नई दिल्ली में देखने को मिलेगा। अगला है सत्रह जनवरी को क्या मनाया जाता है, तो सत्रह जनवरी को एम जे रामचंद्रन की जयंती। और एम जे रामचंद्रन के बारे में आप लोगों को बता दूं, ये पहले फिल्म सुपरस्टार थे। शुरुआत में ये फिल्म सुपरस्टार थे और इसके बाद ये क्या हुए कि ये सीएम बने थे। कहाँ के सीएम बने थे? तमिलनाडु। तमिलनाडु के ये सीएम बने थे और दस सालों तक मुख्यमंत्री रहते। और कब से कब तक रहते, तो उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतासी तक। और इसी के यानी कि मरणोपरांत इनको उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अगर पूछे कि सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस में इनकी केवी जयंती मनाया गया, तो एक सौ चारवीं जयंती मनाया गया, एक सौ चारवीं। इतना याद रखिए, इससे ज़्यादा सवाल आपसे रामचंद्रन के बारे में कम चांसेस है, ज़्यादातर यही सवाल दोहराते रहता है। उन्नीस जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, जिसको बोलते हैं नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, क्योंकि एनडीआरएफ जो था ना उन्नीस जनवरी 19 जनवरी 2006 में अस्तित्व में आया था। अगला सवाल है 21 जनवरी। 21 जनवरी को मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा का स्थापना दिवस मनाया जाता है। 21 जनवरी, क्योंकि 21 जनवरी की बात है और उस समय हो रहा था उन्नीस सौ बहत्तर। इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को इनको पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था। अब है तेईस जनवरी। तेईस जनवरी को क्या होता है? सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाया जाता है तेईस जनवरी को, और इनकी जयंती को बोला गया है 2021 से, यानी इसी साल से हर साल पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ये हमारे संस्कृति मंत्रालय के द्वारा बोला गया। और आपको बता दूं कि 2022 में इनकी 125वीं जयंती मनाया जाएगा 2022 में, और 2022 में हम लोग आज़ादी के 75 साल मनाएंगे। 75 साल पूरा हो जाएगा भारत की आज़ादी का। और 24 जनवरी से पेपर में बहुत बार सवाल देखने को मिला है, तो 24 जनवरी पे स्टार मार्क दे लीजिएगा। पहला पहला याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस अगर आपसे पूछे तो 24 जनवरी। और पहली बार कब मनाया गया था? पहली बार अगर आपसे पूछे तो 2019 में मनाया गया था। पहली बार 2019 में मनाया गया। और ये किसके द्वारा मनाया जाता है? यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है। यहाँ तक तो ठीक है। अब अंतर्राष्ट्रीय हो गया। अगर आपसे राष्ट्रीय शिक्षा दिवस पूछे तो आंसर कहाँ जाएगा? तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस अगर आपसे पूछें तो इसका सही आंसर 11 नवंबर को जाएगा, क्योंकि 11 नवंबर जो डे होता है, भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे जिनका नाम था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। क्या नाम था? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। इनके जन्म दिवस के अवसर पे मनाया जाता है भारत में शिक्षा दिवस 11 नवंबर को। इसके अलावा आप लोगों को याद रखना है अगला कि 24 जनवरी को ही राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस अगर आपसे पूछे तो क्या बोलना है कि 24 जनवरी। और ये कौन सा मंत्रालय के द्वारा मनाया जाता है? तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा मनाया जाता है। और पहली बार कब मनाया गया? पहली बार 2008 ईस्वी में मनाया गया। और यहीं पे दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस अगर आपसे पूछे तो 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके अलावा 24 जनवरी को एक और डे याद रखना है, उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस। उत्तर प्रदेश जिसको पहले यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था, यूनाइटेड प्रोविंस, यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था और अब इसको यूपी कहा जाने लगा। और इसकी स्थापना कब हुआ था? तो 24 जनवरी को ही हुआ था और 1950 में हुआ था। अगला है 25 जनवरी। इससे भी जितना भी बताएंगे 25 जनवरी वाला सबसे सवाल आ चुका है एक अखबार। 25 जनवरी के बाद किया जाए तो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस यानी पर्यटन के बढ़ावा देने के लिए। यहीं पे अगर पूछ दे कि वैश्विक पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है तो 27 सितंबर को मनाया जाता है वैश्विक पर्यटन दिवस। अगला आता है इसी से 25 जनवरी को ही मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, जिसको नेशनल वोटर्स डे बोला जाता है। और पहली बार कब मनाया गया?
पहली बार 2011 में मनाया गया था। और आपको से यह भी सवाल पूछ सकता है कि 25 जनवरी को क्यों मनाया जाता है, क्योंकि 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 में ही भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना हुआ था, यानी भारत निर्वाचन आयोग का स्थापना इसी दिन हुआ था। इसीलिए क्या मनाया जाता है, 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और 2021 में अगर बात किया जाए, ग्यारहवां संस्करण था 2021 में। 25 जनवरी को ही हिमाचल प्रदेश का स्थापना दिवस होता है। तो अभी तक आप लोग देख लिए कि तीन राज्य वहां पे बताएं, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, फिर उत्तर प्रदेश, चार गो राज्य, एक पांचवा राज्य हो गया। हिमाचल प्रदेश का स्थापना दिवस 25 जनवरी को, और इसकी स्थापना कब हुआ था, 25 जनवरी 1971 को हुआ था। और ये भारत का अठारहवां राज्य बना था, भारत का अठारहवां राज्य बना था। और ये भी याद रख लीजिए कि 2021 में 50 साल पूरा हो गया, 50 वर्ष पूरा हो गया, जिसको हम लोग स्वर्ण जयंती के रूप में जानते हैं, स्वर्ण जयंती भी कहा जाता है 50 साल पूरा होने पर। अगला है 26 जनवरी भारत का गणतंत्र दिवस। और देखिए बहुत सारे लोग ऐसे तो कम ही जनसंख्या ऐसा है कि स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस में कंफ्यूजन नहीं होता है, मगर कुछ लोग हैं जिनको दिक्कत होता है। तो स्वतंत्रता दिवस बोलेगा 15 अगस्त, अगर बोलेगा गणतंत्र दिवस तो क्या हो जाएगा 26 जनवरी। तो ये तो सब लोगों को पता होगा। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस अगर आपसे पूछ दे कि ये कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 26 जनवरी को। और एक इसी से जुड़ा हुआ एक संगठन है जिसको बोलते हैं world custom organisation. Custom organisation अगर पूछे कि वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे देखने को मिलेगा, तो इसका हेडक्वार्टर बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में देखने को मिल सकता है। मिल सकता है नहीं, यह हंड्रेड परसेंट है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस छब्बीस जनवरी और वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है। और आपको बता दूं कि भारत में टैक्स से संबंधित दो गो संगठन है जो कि टैक्स को देखता है, एक है सीबीआईसी, एक है सीबीआईसी, एक है सीबीडीटी। अच्छा, बात करते हैं कि सीबीडीटी किसको कंट्रोल करता है, ये तो ये इनकम टैक्स को कवर करता है, इनकम टैक्स को। और हमारा जीएसटी को देखने वाला कौन होता है, सीबीआईसी होता है। अगला है 27 जनवरी। 27 जनवरी को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय होलोकॉस्ट स्मरण दिवस। अब सवाल आता है कि आखिर अंतर्राष्ट्रीय होलोकॉस्ट स्मरण दिवस 27 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है, तो समझिएगा, होलोकॉस्ट उस समय को कहा जाता है जब जर्मनी में हिटलर का राज था। और हिटलर क्या किया था उस समय कि इसके जो सैनिक होते थे ना, जो जर्मनी सेना होते थे, उनको नाजी सेना कहा जाता था। उनको ये हिटलर ने आदेश दिया था कि जितना भी यहूदी लोग हैं ना, यहूदी लोग हैं, उनको मार डालने के लिए दिया था। और लगभग 10 लाख लोग इसमें मरे हुए थे। यहूदी धर्म के 10 लोगों को मरवा दिया था हिटलर ने। इसी के याद में अंतर्राष्ट्रीय होलोकॉस्ट स्मरण दिवस मनाया जाता है।
अट्ठाईस जनवरी की अगर बात किया जाए तो लाला लाजपत राय की जयंती मनाया जाता है। और लाला लाजपत राय का जन्म आपसे पूछे तो 28 जनवरी उन अठारह सौ पैंसठ, अट्ठाईस जनवरी अठारह सौ पैंसठ को इनका जन्म हुआ था और इन्हें पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता था। पंजाब केसरी, पंजाब केसरी का मतलब जानते हैं क्या होता है? पंजाब केसरी का मतलब होता है पंजाब के शेर के नाम से जाना जाता था। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आता है सवाल तीस जनवरी वाला से। विश्व में उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस का मनाया जाता है तीस जनवरी। आखिर ये उष्णकटिबंधीय क्यों होता है? तो उष्णकटिबंधीय का मतलब क्या होता है ये समझिएगा। उष्णकटिबंधीय का मतलब होता है वैसा रोग जिसपे लोगों का नज़र कम रहता है। जैसे मान लीजिए कि किसी का पैर हाथ टूटता है तो लोग बोलता है कि देखो बहुत ज़्यादा बीमार है वो, मगर वही अगर साइलेंट किलर जैसे पेट का दर्द हो गया या किसी को डेंगू वगैरह हो गया, उसका लक्षण जो बाहरी दिखावा नहीं रहता मगर वो क्या है, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है। तो वैसे रोग जिन पे लोगों का नज़र कम जाता है उसके प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए दिवस मनाया जाता है। जैसे कि डेंगू हो गया, डेंगू हो गया या आप कह सकते हैं कुष्ठ रोग भी होता है, इसी में अंडर में आता है। कुष्ठ रोग आता है जो कि उष्णकटिबंधीय रोग के से जुड़ा हुआ है। अब बात करें कि 2021 में केवा दिवस मनाया गया तो दूसरी बार मनाया गया, 2021 में दूसरी बार मनाया गया। और 30 जनवरी को शहीद दिवस या कहीं-कहीं शहीदी दिवस भी लिखा हुआ मिलेगा, शहीदी दिवस मनाया जाता है। और बात करें कि 30 जनवरी को ही शहीद दिवस क्यों मनाया जाता है, क्योंकि महात्मा गांधी को पुण्यतिथि, जो हमारे राष्ट्रपिता है महात्मा गांधी, उनके पुण्यतिथि को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आपको बता दूं इनका हत्या कब हुआ था, 30 जनवरी को हुआ था 1948 ईस्वी में। और भारत में शहीद दिवस एक और डे को मनाया जाता है जो कि है 23 मार्च को। 23 मार्च को ही भारत में शहीद दिवस मनाया जाता है। एक तो हो गया 30 जनवरी, क्योंकि 23 मार्च 1931 में भगत सिंह, इनका पूरा नाम याद रखना है आप लोगों को, शिवराम राजगुरु, सुखदेव थापर को फांसी हुआ था, उन्हीं के शहादत के याद में मनाते हैं हम लोग शहीद दिवस। तो अब आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि 30 जनवरी और 23 मार्च दोनों में शहीद दिवस मनाया जाता है। जो ऑप्शन दिया रहेगा उसको मार्क करना, दोनों एक साथ नहीं रहेगा। अगला सवाल है, भारत में कुष्ठ दिवस 30 जनवरी को मनाया जाता है। ये तो आप लोग जानते हैं कि जो पुण्यतिथि होता है ना, महात्मा गांधी के पुण्यतिथि को उपलक्ष्य में भारत में कुष्ठ दिवस 30 जनवरी को मनाया जाता है। और एक और चीज़ याद रखना है कि अगर पूछ दे कि विश्व कुष्ठ दिवस कब मनाया जाता है तो ये जनवरी के अंतिम रविवार को मनाया जाता है विश्व कुष्ठ दिवस। तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना, भारत में कुष्ठ दिवस बोलेगा तीस जनवरी और आप लोगों को विश्व में बोलेगा तो ये अंतिम रविवार को जाता है हर साल। अच्छा, कुष्ठ क्या है जी? कुष्ठ जो रोग होता है एक प्रकार का संक्रामक बीमारी होता है। संक्रामक बीमारी होता है जिसमें क्या होता है कि जो त्वचा वगैरह है उस पर घाव हो जाता है या तंत्रिका जो तंत्र होता है वह क्षति हो जाता है, यानी कि वो नष्ट हो जाता है। और आपसे ये भी सवाल पूछता है कि जो कुष्ठ रोग होता है क्या के कारण होता है? ये जीवाणु के कारण होता है। और वो कौन सा जीवाणु इसमें उत्तरदायी है? तो उसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम, माइक्रोबैक्टीरियम लेप्राई जीवाणु के कारण ये होता है। तो अब आप लोग देख सकते हैं कि पूरा का पूरा जनवरी आप लोगों को कवर कर दिए। ये था थ्योरी सेशन। इसके बाद हम तुरंत ही इसी वीडियो में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव सवाल भी कराएंगे। ऑब्जेक्टिव का पहला सवाल जो कि प्रैक्टिस सेशन के रूप में हम लोग देखेंगे। पहला सवाल है कि हर साल 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को हम लोग देखिए इस तरह का सवाल में एनआरआई दे देगा। एनआरआई का मतलब होता है जो वैसे भारतीय जो विदेशों में रहते हैं ना, एनआरआई यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एनआरआई दिवस मनाया जाता है। अगला है प्रत्येक वर्ष 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला है प्रत्येक वर्ष 15 जनवरी को क्या मनाया जाता है? सेना दिवस मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला है प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है? 25 जनवरी, तो 4 का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पर्यटन दिवस। प्रत्येक वर्ष 27 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय प्रलय स्मरण दिवस। तो देखिए पूरा नहीं, अगर मालूम नहीं होता आप लोगों को प्रलय, वहां पे हम पढ़ाएं होलोकॉस्ट, तो सवाल आप लोग को घुमा भी सकता है। ये सब ऐसे सवाल है जो तो हर बार एग्जाम में आने का चांसेस भी है और पूछा हुआ सवाल है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस का मनाया जाता है, तो दोनों एक ही डे में मनाया जाता है, तो वो क्या हो जाएगा? 25 जनवरी को मनाया जाता है। अगला है राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय बालिका दिवस की अगर बात किया जाए 24 जनवरी को मनाया जाता है। लाला लाजपत राय की जयंती कब होता है? तो ऑप्शन नंबर बी 28 जनवरी को होता है लाला लाजपत राय की जयंती। संयुक्त राष्ट्र द्वारा यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 जनवरी को, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला सवाल बोल रहा है शहीदी दिवस। आ गया ना सवाल, ये पूछा हुआ सवाल था, लगता है कि SSC में यह सवाल पूछा था, शहीदी दिवस तो 30 जनवरी को मनाया जाता है। अभी तक जितना भी इंपॉर्टेंट डे से सवाल पूछा है सबको मेंशन कर दिया इसमें। 23 जनवरी को निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? तो 11 का सही आंसर सुभाष चंद्र बोस हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये था पूरा वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को पूरा ये वीडियो समझ में आ गया होगा। इसके बाद आप लोगों को फरवरी, फरवरी का भी वीडियो जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे भी इंपॉर्टेंट डे को कवर किया गया है। ये इंपॉर्टेंट डे से संबंधित तो वीडियो है ही, इसके अलावा जो भी सवाल, जो भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी है या उत्तर प्रदेश का राज्य का स्थापना कब हुआ था, ये सब भी मेंशन किया हुआ है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहेगा आप लोगों के लिए, ये सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए बिहारी योद्धा।